हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है? मैं आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो जैसे कि मैंने पिछली बार मैंने वीडियो बनाया था तो मैंने 700 लाइक्स का एम रखा था, टारगेट रखा था और आपने मेरा 700 लाइक का टारगेट कंप्लीट कर दिया। तो मैं बहुत ही खुश हूँ कि आप मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, जैसे मैं बोल रहा हूँ वैसे ही कर रहे हैं। तो मैं आपके लिए वैसे ही नई नई ट्रिक्स यहाँ पे लेके आ रहा हूँ। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, जो लास्ट वीडियो जो मैंने मैंने जैसे आपको बताया था उसमें मुझे कितने लाइक्स यहाँ पे मिले हैं, ठीक है। तो ये वाला वीडियो जब मैंने डाला था, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने 700 लाइक का एम रखा था, तो यहाँ पे 736 लाइक यहाँ पे आ चुके हैं, ठीक है। तो आप मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, मुझे बहुत ही खुशी हो रही है। लेकिन आज की जो वीडियो है बहुत ही कमाल की होने वाली है, अमेजिंग होने वाली है। तो आज की वीडियो में हम एम रखते हैं 800 लाइक का, और अगर आप मुझे 800 लाइक देंगे तो मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी होगी। तो आज की ट्रिक है ही इतनी कमाल की, जिसे देख के आप जो है ज़रूर लाइक करेंगे मेरे वीडियो को। और अगर आप मुझे सपोर्ट करते हैं तो फटाफट जाके इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मेरे चैनल पे इस तरह की वीडियोस अपलोड होती रहती हैं। सो नमस्कार दोस्तों, अब मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज की ट्रिक बहुत ही कमाल की होने वाली है। तो यहाँ पे कुछ ट्रिक्स आपको यहाँ पे मैं दिखाने वाला हूँ जो कि आपको पता होनी चाहिए, बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो सबसे पहले आप नोटिफिकेशन पैनल को नीचे करते हैं ना, कुछ बेसिक चीज़ें भी हैं, शायद कुछ लोगों को पता होगा, लेकिन जानना ज़रूरी है क्योंकि हर कोई जो नहीं जानता, ठीक है। तो फर्स्ट ट्रिक क्या है? तो फर्स्ट ट्रिक, जब आप अपना नोटिफिकेशन पैनल डाउन करते हैं तो आप फ्लैश लाइट यहाँ पे ऑन करते हैं। फ्लैश लाइट यहाँ पे ऑन हो गई तो आप इसे ऑन ऑफ करते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे भी एक सीक्रेट ट्रिक यहाँ पे छुपी हुई है, वो क्या है? तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करता हूँ फ्लैश लाइट पे, तो यहाँ पे इसका लेवल आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, मतलब कि ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, लेवल को कम भी कर सकते हैं। आपका ये थ्री पे रहता है, आप फोर और फाइव इसे फ्लैश को ज़्यादा भी कर सकते हैं अपनी फ्लैश को यहाँ पे लेवल को, और कम भी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं फ्लैश एक लेवल एक पे रहे तो आपकी ये कम जलेगी फ्लैश और आपकी बैटरी भी कम यूज़ होगी, ठीक है। तो ये लेवल का ऑप्शन भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है फ्लैश वाले ऑप्शन में, ठीक है। ये थी हमारी पहली सेटिंग। उसके बाद जैसे कि आप यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड ऑन करते हैं ना, तो पोर्ट्रेट मोड ऑन करने के बाद जो है, जब जैसे कि आप कोई गैलरी ओपन किया है, कोई एप्लीकेशन ओपन की है, तो आपकी स्क्रीन रोटेट हो जाती है। जैसे यूट्यूब ओपन किया है तो आपकी स्क्रीन यहाँ पे रोटेट हो जाती है। लेकिन आप होम स्क्रीन पे करेंगे तो आपकी होम स्क्रीन यहाँ पे रोटेट नहीं होगी। लेकिन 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 आपने क्या करना है, यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करना है ऑटो रोटेट वाले ऑप्शन में जाके, ठीक है। यहाँ पे आने होम स्क्रीन का ऑप्शन यहाँ पे मिलता है, आपने इसे ऑन कर देना है, फिर डन कर देना है। चलिए अब हम होम स्क्रीन पे आते हैं, तो हमारी होम स्क्रीन भी यहाँ पे रोटेट हो रही है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो आप इस ऑप्शन को भी यूज़ कर सकते हैं अपने डिवाइस में, ठीक है। अब हम यहाँ पे नेक्स्ट सेटिंग के बारे में बात करते हैं। तो जैसे कि फॉर एग्जांपल जब आप अपने लॉक लगाते हैं, लॉक लगाना फिंगरप्रिंट लगाते हैं, ठीक है, फिंगरप्रिंट लगा, ओपन हो गया। लेकिन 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 यहाँ पे भी एक ट्रिक है, वो क्या है, सेटिंग में जाएंगे आप ना, यहाँ पे उसके बाद लॉक स्क्रीन में जाएंगे। लॉक स्क्रीन में जाने के बाद आप यहाँ पे फिंगरप्रिंट वाले ऑप्शन में यहाँ पे जाते हैं, तो फिर आप इसे ओपन करते हैं। लॉक अपना जो पैटर्न डाला है उसके यहाँ पे फिंगरप्रिंट ऑलवेज ऑन का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। अगर आप इसे ऑफ कर देंगे, ठीक है, चलिए इसको ऑफ करते हैं। अब मैं अपने फ़ोन को लॉक लगाता हूँ, लेकिन अब मेरा फिंगरप्रिंट यहाँ पे नहीं उठा रहा है। लेकिन जब मैं अपनी स्क्रीन को ऑन करूँगा तो मेरा फिंगरप्रिंट यहाँ पे शो हो जाएगा और ये ऑन हो जाएगा। मतलब कि अब आप लॉक स्क्रीन पर आपका फिंगरप्रिंट वर्क नहीं करेगा। इससे क्या होता है कि जब आप फॉर एग्जाम्पल आपने अपना फ़ोन पॉकेट में डाला तो कई बार अपना फिंगरप्रिंट टच होता रहता है नमी के कारण, तो आपकी बैटरी भी डाउन होती है। तो आप इस फीचर को ऑन कर सकते हैं और अपने ऑफ स्क्रीन पे फिंगरप्रिंट को भी ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। इसको ऑन करना होगा दोबारा से, तो आपने फिर से फिंगरप्रिंट वाले ऑप्शन में जाना है, पैटर्न को ऑन करना है यहाँ से, ठीक है। फिर आपने यहाँ पे फिंगरप्रिंट ऑलवेज ऑन कर देना है। फिर आप स्क्रीन को जब लॉक लगाएंगे तो मैं यहाँ पे देखते फिंगरप्रिंट यहाँ पे वर्क कर रहा है मेरा, ठीक है, ऑफ स्क्रीन पे। तो ये फीचर भी आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट सेटिंग के बारे में यहाँ पे बात करते हैं। तो नेक्स्ट सेटिंग मुझे बहुत ही कमाल की लगी और ये ऑप्शन आपका ऑन ही होना चाहिए। तो ये कहाँ पे मिलेगा आपको, गूगल वाले ऑप्शन में यहाँ पे मिलेगा। यहाँ पे जाने के बाद आपको बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे क्या करना है, आप ध्यान से देखना है आपने। यहाँ पे जाने के बाद आप जाएंगे सेटिंग एंड गूगल ऐप्स पे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मिल जाता है ऑप्शन गूगल कॉन्टैक्ट सिंक्रोनाइजेशन, ठीक है। तो ये आपने ये ऑप्शन यहाँ से ऑन ही रखना है, ठीक है। यहाँ पे जाके आप ऑलवेज सिंक्रोनाइज डिवाइस कॉन्टैक्ट, इसको भी यहाँ पे आप इसे ऑन कर सकते हैं। मतलब कि जब भी आपके कॉन्टैक्ट्स जो हैं आप ऐड करते हैं तो वो ऑटोमेटिकली सिंक्रोनाइज हो जाते हैं आपके ईमेल आईडी में। मतलब कि अगर आपका डिवाइस के अगर फॉर्मेट भी हो जाएगा, अगर फॉर्मेट कर देंगे, अगर आप कॉन्टैक्ट सेव नहीं करेंगे तो आप जैसे ये वाला ईमेल डालेंगे तो ऑटोमेटिकली आपके कॉन्टैक्ट जो हैं वापस आ जाएंगे, ठीक है, है ना कमाल की। अब लास्ट एंड इम्पोर्टेंट सेटिंग के बारे में यहाँ पे बात करते हैं। जो नेक्स्ट सेटिंग है, आपने सेटिंग वाले ऑप्शन में जाना है यहाँ पे। फिर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, वो है एडवांस्ड फीचर्स, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे दो सेटिंग्स बताऊंगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ही काम भी आएंगी आपकी, ठीक है। तो वो कौन सी है मैं दिखाता हूँ यहाँ पे। पहले call and text on other devices, इसको ऑन करने के बाद ये आपका जो है सैमसंग अकाउंट मांगेगा, अपने सैमसंग अकाउंट यहाँ पे डाल देना है। इससे क्या होगा, जैसे कि अगर आप अपने डिवाइस पे फॉर्मेट करते हैं ना, मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे कि ये कॉन्टैक्ट्स आपके यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है। तो अगर आप अपने डिवाइस को फॉर्मेट करते हैं ना तो क्या होता है कि आपके जो डायलिंग में हिस्ट्री रहती है ना वो सब डिलीट हो जाती है। लेकिन आप दूसरे डिवाइस में वही ईमेल डालेंगे तो आपकी क्या होगा, जितने भी कॉन्टैक्ट्स हैं हिस्ट्री में सभी वापस आ जाएंगे। जो मिस्ड कॉल थी, जो आपने कॉल डायल की थी, सब कुछ जो है वापस आ जाएगा इस सेटिंग को ऑन करने के बाद। वैसे ही सेकंड सेटिंग भी उसी तरह वर्क करती है। उसके लिए फिर से आपको यहाँ पे एडवांस फीचर में जाना होगा, तो continue app on other devices, इसको ऑन करेंगे तो ये भी आपका सैमसंग अकाउंट मांगेगा। मतलब कि जितनी भी एप्लीकेशन आपने इंस्टॉल की है ना इस डिवाइस में, ठीक है, जितनी भी एप्लीकेशन जो आप इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो आप जैसे फॉर्मेट मांगेंगे तो नया फ़ोन जब आप ये ईमेल डालेंगे तो आपकी ऑटोमेटिकली वही एप्लीकेशन दोबारा से इंस्टॉल हो जाएंगी, आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी इंस्टॉल करने की, ठीक है। तो ये फीचर्स थे कुछ इंपॉर्टेंट जो मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता था। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिए और लाइक का टारगेट मत भूलना 800 like. So bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।